Hello disciples, welcome to my YouTube channel Disciple Nurture Point. आज की क्लास से हम लोग Decimals पढ़ने वाले हैं। आज की क्लास Decimal की इंट्रोडक्टरी वीडियो होने वाली है, जिसमें हम जानेंगे कि Decimal जो वर्ड है इसका क्या मतलब होता है और उसकी डेफिनेशन क्या होती है। अगर कोई डेफिनेशन हमसे पूछ लेता है तो हम उसको कैसे डिफाइन करेंगे, Decimal को कैसे डिफाइन करेंगे, ये भी हम इस क्लास में पढ़ने वाले हैं और जानेंगे कि Decimals दिखते कैसे हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम जानते हैं कि Decimal जो वर्ड है इसका क्या मतलब होता है। तो देखिए, the word decimal is derived from a Latin word decimus which means tenth. ये जो वर्ड है डेसिमस, ये एक लैटिन वर्ड है, ठीक है, जिसका मतलब होता है टेंथ। तो इसी डेसिमस से हमने बनाया है इंग्लिश में Decimal. ठीक, Decimal एक इंग्लिश वर्ड है और डेसिमस एक लैटिन वर्ड है और उस लैटिन वर्ड का मतलब होता है टेंथ, तो उसी से हमने ले लिया है Decimal. ठीक है, और Decimal का भी मतलब क्या हुआ, टेंथ। अब टेंथ क्या होता है, तो टेंथ बच्चों होता है बेसिकली वन अपॉन टेन। मतलब कोई चीज़ क्या है, अगर इस तरह से लिखी है, ये क्या है, फ्रैक्शन, तो वन अपॉन टेन को ही क्या बोलते हैं, टेंथ। और अगर और इजी वे में मैं आपको बताऊं तो इसका मतलब ये है कि मान लीजिए कोई आपके पास एक चीज़ है जिसके टेन पार्ट हैं, टेन इक्वल पार्ट्स हैं, ठीक है, तो उसका एक पार्ट क्या कहलाएगा, टेंथ पार्ट कहलाएगा, वन अपॉन टेंथ पार्ट। अब देखिए इसकी डेफिनेशन की बात करें अगर, तो Decimal क्या है, a decimal is a fraction written in a special form. ठीक, मतलब यहाँ पर क्या बताया गया कि जो Decimal है ना, एक फ्रैक्शन ही होता है जो कि एक स्पेशल फॉर्म में लिख, लिख दिया जाता है, उसी को हम Decimal बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के लिए भी आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर मैंने एक एग्जाम्पल लिया है थ्री अपॉइंट टू, इसको हम Decimal में लिख सकते हैं वन पॉइंट फाइव, क्योंकि थ्री अपॉइंट टू एक क्या है, फ्रैक्शन है, और इसको लिखा जा सकता है वन पॉइंट फाइव। अब यहाँ पर थोड़ी बात समझने वाली ये है कि where one is in the ones place, ये जो वन है ना, ये वंस प्लेस पर है। अब आपको याद होगा प्लेस वैल्यू चार्ट, तो उसमें हम पढ़ते थे वंस, टेंस, हंड्रेड, थाउजेंड, इस तरह से। तो ये जो अगर हमारे पास सिर्फ होल नंबर्स होते थे तब तो हम उनकी काउंटिंग कर लेते थे फ्रॉम राइट टू लेफ्ट, ठीक, वन टेन हंड्रेड ऐसे पढ़ते थे। अब अगर ये Decimal है, ठीक है, तो ये लेफ्ट साइड वाला तो हमारा होल पार्ट है, ठीक है, इसको हम अब यहाँ पर जो ये थ्री अपॉन टू लिखा है इसको हम लिख सकते हैं Decimal में वन पॉइंट फाइव। अच्छा, जो ये वन है ना, ये वन, ये वन कहलाता है होल पार्ट, ठीक है, ये हमारा क्या कहलाएगा, होल पार्ट कहलाएगा। और ये वाला जो है ना, ये इसको बोलते हैं Decimal पार्ट, ठीक है, ये हमारा Decimal पार्ट है और इसको बोलते हैं पॉइंट। ये तो आप समझ रहे होंगे, ये पॉइंट, इस पॉइंट से ही डिफाइन होता है Decimal, ठीक है।
अब ये जो वन है इसको अगर हम प्लेस वैल्यू चार्ट में पढ़ेंगे तो ये पढ़ा जाएगा वंस, मतलब ये वंस प्लेस पर है। जबकि ये जो फाइव है ना ये टेंथ प्लेस पर है। किस पर है? टेंथ पे, ठीक है। देखिए वंस टेंस होता था वो tens, T E N S tens, ये नहीं टेंथ, ठीक है। ये जो पॉइंट फाइव, पॉइंट के बाद जो फाइव है वो टेंथ प्लेस पर है, ठीक है। तो अगली वीडियो में मैं आपको प्लेस वैल्यू चार्ट के बारे में बताऊंगा, जिसमें आपको समझ में आ जाएगा कि इनकी काउंटिंग कैसे करते हैं, क्योंकि काउंटिंग से रिलेटेड भी क्वेश्चंस आ जाते हैं एग्जाम्स में, तो वो आप कैसे करोगे उसके लिए मैं अगली, अगली वाली क्लास में बता दूंगा कि आप वो कैसे काउंटिंग करते हैं और प्लेस वैल्यू चार्ट पूरा मैं बना करके आपको बता दूंगा। तो इस वीडियो में इतना ही, हम आपसे फिर मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए keep learning and keep growing.